दोस्तों, भारत के लिए अगर कोई देश सबसे बड़ा कंसर्न का कारण है तो वो है चाइना, क्योंकि चाइना लगातार भारत को घेरने का प्रयास कर रहा है और भारत के साथ चाइना के बॉर्डर डिस्प्यूट भी है और चाइना के तरफ़ से भारत के क्षेत्र को हथियाने के लिए भी लगातार प्रयास चलाया जा रहा है। ऐसे में भारत की तरफ़ से जो भी हथियारों का डेवलपमेंट फ़िलहाल हो रहा है या भारत की तरफ़ से जिन भी हथियारों को खरीदा जा रहा है, वो डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, चाइना सेंट्रिक है। पर दोस्तों, ये तो फ़िलहाल प्रेजेंट का बात हो रहा है। चाइना को अगर देखा जाए तो चाइना फ्यूचर में भी कई तरीके के फ्यूचरिस्टिक हथियारों के डेवलपमेंट का काम कर रहा है और इसे भी भारत की तरफ़ से अभी से Counter करना आवश्यक है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को चाइना के ही ऐसे कुछ फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट के बारे में बताऊँगा और साथ में ये भी बताऊँगा कि चाइना के उस फ्यूचर प्रोजेक्ट को Counter करने के लिए भारत की तरफ़ से अभी से क्या किया जा रहा है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, चाइना अपने आर्म फोर्सेस को फ्यूचरिस्टिक बनाने के लिए कई तरीके के फ्यूचरिस्टिक प्रोजेक्ट में काम कर रहा है। फ़िलहाल देखा जाए तो चाइना के बेड़े में हाल ही में ही फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को भी शामिल किया गया है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के अगर डेवलपमेंट के इतिहास को देखा जाए तो चाइना के द्वारा 1990 के दशक में ही इसके डेवलपमेंट का काम शुरू कर दिया गया था। पर चाइना को इस प्रोजेक्ट को सफल बनाने के लिए काफ़ी लंबे समय का इंतज़ार करना पड़ा। रिपोर्ट के मुताबिक करीबन दो दशक के चोरी और रिवर्स इंजीनियरिंग के बाद चाइना के तरफ़ से अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर या फिर कहे तो तथाकथित फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट करना संभव हो पाया। इस प्रोजेक्ट को असल में चाइना के चेंगडू एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री ग्रुप मतलब सी के तरफ़ से बनाया गया, जिसे कोड नेम J20 या फिर कहे तो ट्वेंटी सेंचुरी के एयरक्राफ्ट के नाम से बनाया गया। जनवरी साल 2011 में चाइना के तरफ़ से अपने J20 एयरक्राफ्टों का फ़र्स्ट फ़्लाइट किया गया था। हालाँकि इसके बाद इन एयरक्राफ्टों को लंबे समय तक टेस्ट से गुजारा गया और उसके बाद एयरक्राफ्टों के मास प्रोडक्शन शुरू किया गया। हालाँकि दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जाता है कि चाइना के जो J20 एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट चाइना की तरफ़ से किया गया था और जिन J20 एयरक्राफ्टों को चाइना के बेड़े में फ़िलहाल शामिल किया गया है, उनमें काफ़ी बदलाव किया गया है और चाइना इन एयरक्राफ्टों के इंजन से शुरू करके एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले ऑनबोर्ड इक्विपमेंटों को ही बदला और रिपोर्ट के मुताबिक कुछ नए और आधुनिक इक्विपमेंटों को भी फ़िलहाल एयरक्राफ्टों में जोड़ा गया है। चाइनीज़ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के मास प्रोडक्शन साल 2016 में शुरू किया गया, जबकि मास प्रोडक्शन किया हुआ एयरक्राफ्टों में से पहला एयरक्राफ्ट चाइनीज़ एयरफोर्स के ट्रेनिंग विंग को उसी साल के अंत में मिला। फॉर्मली चाइनीज़ एयरफोर्स में मार्च 2017 में जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट शामिल हुआ। हालाँकि उसी साल के अंत तक चाइना के द्वारा जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के फुल स्केल डेवलपमेंट ट्रायल और टेस्ट को भी खत्म किया गया। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो चाइनीज़ अलग अलग मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक चाइना के पास करीबन 50 से 70 जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट हो सकता है और चाइना इन एयरक्राफ्टों को लगातार प्रोड्यूस भी कर रहा है। चाइनीज़ मीडिया का यह भी दावा है कि जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट एक कैपेबल एयरक्राफ्ट है जो अमेरिका के एफ़ थर्टी फाइव और एफ़ ट्वेंटी टू को Counter कर सकता है और चाइना का यह भी दावा है कि इन एयरक्राफ्टों के सहारे अमेरिका को चाइना के डिस्प्यूट से बाहर रखा जा सकेगा।
हालाँकि दोस्तों, अगर इन एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो इसे लेके जितना चाइना की तरफ़ से प्रोपागेंडा किया जाता है, उतना ही इन एयरक्राफ्टों का पोल अन्य देशों के एक्सपर्टों की तरफ़ से खोला जा चुका है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि कई सारे देशों के एक्सपर्टों का तो मानना है कि चाइना के जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट एक प्रॉपर स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है ही नहीं। हालाँकि इसके अलावा एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले इंजन भी उतना कैपेबल नहीं है और ना ही एयरक्राफ्टों के पास क्लोज कॉम्बैट कैपेबिलिटी है। इन एयरक्राफ्टों को चाइना लंबे दूरी से एवैक्स, एरियल रिफ्यूलर और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को निशाना बनाने के लिए ही इस्तेमाल कर सकता है। पर वहीं पे देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक चाइना इन एयरक्राफ्टों को भविष्य में और इम्प्रूव करने के लिए काम कर रहा है। करंट रिपोर्ट के मुताबिक चाइना सी के मदद से एयरक्राफ्टों को और मज़बूत बनाने का तैयारी कर रहा है और चाइनीज़ मीडिया की तरफ़ से हाल ही में एक रिपोर्ट में मेंशन किया गया है कि एयरक्राफ्टों के एवियोनिक्स और इंजनों को भी नए इंजन से बदल दिया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, बताया जा रहा है कि चाइना की तरफ़ से एयरक्राफ्टों को एनहेंस किया जाएगा, पर इसका मतलब ये नहीं है कि चाइना इन एयरक्राफ्टों को संपूर्ण रूप से इशू फ्री बना सके, क्योंकि एयरक्राफ्टों के इशू असल में खाली एयरक्राफ्टों के अंदर इस्तेमाल होने वाले एवियोनिक्स या इंजन को लेकर नहीं है, बल्कि एयरक्राफ्ट के डिज़ाइन इवन एयरक्राफ्टों के में इस्तेमाल होने वाले कैनर्स को लेके भी है। हाल फ़िलहाल में चाइना के द्वारा जे ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के एक twin seated variant J twenty V को भी बनाया गया था, जो फ़िलहाल माना जा रहा है कि टेस्ट फ़ेज़ से गुजर रहा है, पर इस तरीके के एयरक्राफ्ट चाइना के द्वारा किस पर्पज में इस्तेमाल किया जाएगा इसका फ़िलहाल खुलासा नहीं हुआ है। हालाँकि दोस्तों, अन्य देशों को देखा जाए तो फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के ट्विन सीटेड वेरिएंट अब तक किसी देश की तरफ़ से निर्माण नहीं किया गया है, क्योंकि ट्विन सीटेड वेरिएंटों का आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि इसमें दूसरे पायलट का काम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम कर सकता है। पर चाइना ट्विन सीटेड वेरिएंटों का इस्तेमाल कहाँ पे करेगा, ये फ़िलहाल चाइना की तरफ़ से न जानकारी दिया गया है और न ही किसी चाइनीज़ मीडिया में इसका कोई जानकारी है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं चाइना के दूसरे प्रोजेक्ट मतलब जे थर्टी वन या फिर कहे तो एफ़ सी थर्टी वन के बारे में। दोस्तों, चाइना के द्वारा जब जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट के फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम दिया गया, तब पूरा दुनिया को पता चला कि चाइना केवल एक ही एयरक्राफ्ट का निर्माण नहीं कर रहा है, बल्कि दूसरे नेक्स्ट जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट को भी तैयार कर रहा है। इस प्रोजेक्ट को उस दरमियान कई तरीके के डिस्प्ले और एग्जीबिशन में भी लाया गया था और तब इसके बारे में यह भी पता चला कि इसे एफ़ सी थर्टी वन या जे थर्टी वन के नाम से चाइना की तरफ़ से आगे बढ़ाया जा रहा है। पर इस बार एयरक्राफ्टों के डेवलपर या फिर कहे तो एयरक्राफ्ट को कॉपी करने वाला कंपनी अलग सा है। रिपोर्ट के मुताबिक इस एयरक्राफ्ट को शिंगयान एयरक्राफ्ट कॉर्पोरेशन की तरफ़ से निर्माण किया जा रहा है। एयरक्राफ्टों ने अपना फ़र्स्ट फ़्लाइट साल 2012 में भरा था। हालाँकि दोस्तों, उस दरमियान चाइना के मीडिया की तरफ़ से काफ़ी अधिक प्रोपागेंडा करते हुए बताया गया था कि ये जो एयरक्राफ्ट है, ये सफलतापूर्वक हवा में केवल उड़ान नहीं भरा, बल्कि सभी पैरामीटर्स के तहत अपने फ़र्स्ट फ़्लाइट को कंप्लीट किया। पर बाद में पता चला कि एयरक्राफ्टों में इतने सारे खामियाँ हैं कि चाइना के खुद के अधिकारी ही एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को लेके खुश नहीं थे। दोस्तों, एयरक्राफ्टों में अंडर पावर इंजन का इस्तेमाल किया गया। एयरक्राफ्टों में वेपन बे का कैपेबिलिटी या फिर कहे तो वेपन बे का आकार भी इतना नहीं था कि ये बड़े आकार के मिसाइल को कैरी कर सके। एयरक्राफ्टों के स्टेल्थ फीचर में कमी था। इवन एयरक्राफ्टों के जो इंजन था उससे इतना अधिक हीट जनरेट होता था कि एयरक्राफ्टों के जो राडर क्रॉस सेक्शन था वो फोर्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों से भी बदतर था। हालाँकि इस कारण से एयरक्राफ्टों को फुल्ली मॉडिफाई करने के ऊपर चाइनीज़ कंपनियों की तरफ़ से काम शुरू किया गया, लेकिन कभी एफ़ सी प्रोजेक्ट को फिर से रिवाइव नहीं किया गया। पर हाल फ़िलहाल में एफ़ सी को ही थोड़ा बहुत मॉडिफाई करते हुए जे थर्टी प्रोजेक्ट के रूप में चाइना की तरफ़ से फिर से दुनिया के सामने एक नया एयरक्राफ्ट लाया गया। इस बार चाइना का दावा है कि ये एक नया एयरक्राफ्ट है जो कि चाइनीज़ नेवी में इस्तेमाल होगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि पिछले साल के अक्टूबर महीने में चाइना की तरफ़ से इस एयरक्राफ्ट का जानकारी दिया गया था। हालाँकि चाइना ये जानकारी नहीं दिया था, बल्कि एयरक्राफ्टों को लेके कुछ सैटेलाइट इमेजों में इन बातों का खुलासा किया गया था, लेकिन तब दुनिया को नहीं पता था कि ये कोई कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट है, बल्कि दुनिया को लग रहा था कि ये एफ़ सी थर्टी का ही प्रोटोटाइप है, जिसका टेस्ट चाइना की तरफ़ से किया जा रहा है। दोस्तों, कुछ महीने पहले ही जे थर्टी फाइव नाम के साथ इस एयरक्राफ्ट को फिर से एक बार सामने लाया गया, जहाँ पे दुनिया को पता चला कि इसमें फोल्डिंग विंग सेक्शन भी है और एयरक्राफ्ट के जो कैनोपी है, वो सामने की तरफ़ खुलता है, जो काफ़ी हद तक एफ़ थर्टी फाइव जैसा है। इवन दोस्तों, अगर एयरक्राफ्टों को सामने से देखा जाए तो आप लोगों को आसानी से लग सकता है कि किस तरीके से चाइना के द्वारा एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को कॉपी करके जे थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को निर्माण किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों जे थर्टी वन एयरक्राफ्टों के भी डेवलपमेंट के दरमियान पता चला था कि कैसे चाइनीज़ हैकरों का इस्तेमाल करके चाइना के द्वारा अमेरिका से एफ़ ट्वेंटी टू और एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों के डेटा को चोरी किया गया और किस तरीके से उसके बाद उसी डेटा का इस्तेमाल करके जे थर्टी वन और जे ट्वेंटी एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट को आगे बढ़ाया गया। दोस्तों, चाइनीज़ मीडिया की तरफ़ से दावा किया जा रहा है कि इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल चाइना अपना कैरियर बेस मल्टी रोल एयरक्राफ्टों के तहत करेगा और अपने सभी एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर इन एयरक्राफ्टों का उपयोग होगा। अब दोस्तों, यहाँ पे बात यह है कि चाइना की तरफ़ से दो अलग अलग तरीके के एयरक्राफ्टों के ऊपर काम किया जा रहा है, जो दोनों ही फिफ्थ जनरेशन के और स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के रूप में चाइना की तरफ़ से प्रदर्शित किया जा रहा है। इन एयरक्राफ्टों को भारत की तरफ़ से किस तरीके से Counter किया जाएगा? तो सबके जानकारी के लिए बता दूँ कि फ़िलहाल भारत के द्वारा एक ही स्टेल्थ एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट के ऊपर काम किया जा रहा है। एटलीस्ट ऑफिशियली तो एक ही एयरक्राफ्ट के ऊपर भारत काम कर रहा है, पर नॉन ऑफिशियली देखे तो भारत चाइना के दोनों ही एयरक्राफ्टों को Counter करने के लिए अपने प्रोजेक्टों को आगे बढ़ा रहा है। दोस्तों, इनमें सबसे पहला प्रोजेक्ट है एएमसीए, मतलब advance medium combat aircraft. Bharat इन एयरक्राफ्टों को एज ए 5.5 जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के रूप में बना रहा है, जो कि आसानी से चाइना के J20 और J35 जैसे एयरक्राफ्टों को Counter कर सकता है। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों में भारत की तरफ़ से state of the art avionics और इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा, जबकि इंजन के दुविधा को भी दूर करने के लिए भारत की तरफ़ से काम किया जा रहा है और इसमें चाइना के जैसे कोई फोर्थ जनरेशन या थर्ड जनरेशन का इंजन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा या भारत किसी इंजन को इंपोर्ट करके इसमें इस्तेमाल नहीं करेगा, बल्कि स्वदेशी इंजनों का इस्तेमाल एएमसीए मार्क टू में होगा, जो कि नियर सिक्स जनरेशन या फिर कहे तो सिक्स जनरेशन के एयरक्राफ्ट होगा। दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो नेवी के एविएशन ग्रुप में चाइना की तरफ़ से जो stealth fighter को ऐड करने का तैयारी किया जा रहा है, उसका भी Counter भारत के पास है। आप सबको पता ही होगा कि भारत की तरफ़ से twin engine deck based fighter aircraft का डेवलपमेंट किया जा रहा है, जो कि एक 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्ट है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों को अगर सही ढंग से देखा जाए तो ये 4.5 जनरेशन के एयरक्राफ्टों से आगे है, क्योंकि एयरक्राफ्टों को काफ़ी हद तक स्टेल्थी बनाया जा रहा है और इन एयरक्राफ्टों को आप आसानी से माइनस फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट के कैटेगरी में भी गिन सकेंगे। पर वहीं पे दोस्तों खबर ये भी है कि twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के ब्लॉक टू वेरिएंट या मार्क टू वेरिएंट भी बनेगा, जो कि एक ट्रू फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट होगा। हालाँकि कुछ साल पहले ऐसा भी खबर था कि एएमसीए एयरक्राफ्टों के नेवल वेरिएंट भी बनेगा, जो इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर तैनात हो सकेगा। कुल मिला के भारत केवल मात्र एयरफोर्स के लिए ही फिफ्थ जनरेशन के प्रोजेक्टों को आगे नहीं बढ़ा रहा है, बल्कि आने वाले समय में समुद्र के ऊपर भी भारत के फिफ्थ जनरेशन के stealth fighter aircraft fly करेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।